Welcome to Humanities Honour Hai. Please share, like and subscribe. तो अभी तक हमने एपिसोड नंबर टू में इतना पढ़ लिया था कि ज्योग्राफी की दो स्टेजेस होती हैं। नंबर वन इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म और दूसरी होती है पॉसिबिलिज्म। इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म एक ऐसी थ्योरी है, एक ऐसी स्टेज है जो बताती है कि नेचर पावरफुल है, वो ह्यूमंस के ऊपर डोमिनेट करेगा, ह्यूमंस को नेचर के अकॉर्डिंग अडेप्ट करना पड़ेगा। और दूसरी स्टेज है पॉसिबिलिज्म की, जिसमें नेचर हमें अपॉर्चुनिटी देती है और ह्यूमन अपने इन्वायरमेंट को मॉडिफाई करता है with the help of technology. मतलब यहाँ पर ह्यूमन नेचर के ऊपर डोमिनेटिंग है। या तो ह्यूमंस बिल्कुल ही एकदम स्टेज ऑफ नेसेसिटी में रहेंगे, या फिर ह्यूमंस को रहना पड़ेगा स्टेज ऑफ एब्सोल्यूट फ्रीडम में। और ज्योग्राफी में इसके ऊपर भी लड़ाइयाँ चलती रही और इसे हम कहते हैं डाइकोटॉमी, मतलब ड्यूअलिज्म की तरह ही है कॉन्सेप्ट। कुछ लोग कहते थे कि इस नेचर में ईदर इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म एग्जिस्ट करता है और पॉसिबिलिज्म एग्जिस्ट करता है। या तो नेचर ह्यूमंस के ऊपर हावी होती है या ह्यूमंस नेचर के ऊपर हावी होते हैं। या तो ह्यूमंस एकदम स्टेज ऑफ नेसेसिटी में रहते हैं या फिर ह्यूमंस एकदम स्टेज ऑफ एब्सोल्यूट फ्रीडम में रहते हैं। और अगर तुम्हें याद हो तो हमने रैटजेल और एलन सी सैम्पल इनके बारे में पढ़ा था कि ये नेचुरल डिटर्मिनिज्म के सपोर्टर थे, बिकॉज ये दोनों बिलीव करते थे कि नेचर ये डिटरमाइन करती है कि ह्यूमंस की एक्टिविटी किस तरीके की होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, ह्यूमन ने एक बहुत अच्छी और एक एडवांस सोसाइटी बना ली, लेकिन नेचर को वो पसंद नहीं आया, तो नेचर वहां पे अर्थक्वेक लाकर उस सोसाइटी को बर्बाद कर सकती है। और दूसरी तरफ जो ब्लाचे थे वो पॉसिबिलिज्म को सपोर्ट करते थे। इनका मानना था कि ह्यूमन नेचर के ऊपर डोमिनेट करते हैं, अब हम बिल्कुल एक स्टेज ऑफ फ्रीडम के अंदर हैं, अब ह्यूमंस को कोई नहीं रोक सकता डेवलपमेंट करने से। फॉर एग्जाम्पल, इन्होंने कहा कि अर्थक्वेक तो आते रहेंगे, वो तो एक नेचुरल फिनोमिना है, लेकिन उससे सोसाइटी बर्बाद नहीं होगी बिकॉज हम अपनी बिल्डिंग्स के जो फाउंडेशन है वो बहुत मजबूत बनाएंगे, जिससे हमारी सोसाइटी को घंटा फर्क पड़ेगा। तो पहले के ज़माने में यही डाइकोटॉमी चलती रहती थी कि नेचर ह्यूमंस को हावी करता है, तो कुछ लोग कहते थे नहीं, जो ह्यूमंस हैं वो नेचर को हावी करते हैं। लेकिन इस डाइकोटॉमी को हटाने वाले एक इंसान आए, उनका नाम था ग्रिफिथ टेलर, और इन्होंने एक नई स्टेज का आविष्कार कर दिया जिसका नाम था नियो डिटर्मिनिज्म। और नियो डिटर्मिनिज्म का दूसरा नाम है स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म। इसका नाम स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म क्यों है ये अभी हम थोड़ी देर बाद में पढ़ेंगे।
ये जो नियो डिटर्मिनिज्म की स्टेज थी, ये एक मिडल पाथ थी, एक मध्यम मार्ग। इसमें ग्रिफिथ टेलर हमसे कहते हैं कि इस संसार में ना तो एक ऐसी स्टेज होनी चाहिए जिसमें नेचर ह्यूमंस के ऊपर डोमिनेट करती हो, और ना ही एक ऐसी स्टेज होनी चाहिए जिसमें ह्यूमंस नेचर के ऊपर डोमिनेट करते हों, बल्कि हमारे पास एक मिडिल पाथ होना चाहिए। और मिडिल पाथ से इनका क्या मतलब था, चलो हम इसके भी कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। तो नियो डिटर्मिनिज्म आखिर था क्या? तो सबसे पहले तो तुम्हें इनका नाम लिखना है कि neo determinism it was founded by Griffith Taylor. Neo determinism एक मिडिल पाथ था between the two ideas of environmental determinism and possibilism. अब ये जो नियो डिटर्मिनिज्म है, मतलब मिडिल पाथ, इसको हम स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म के नाम से भी जानते हैं। चलो तो अब हम इसका रीजन जानते हैं कि नियो डिटर्मिनिज्म को स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म क्यों कहा जाता है। तो इन दो शब्दों पर गौर करो, स्टॉप एंड गो, और यही कॉन्सेप्ट हमारा ट्रैफिक लाइट में भी होता है। जो रेड लाइट होती है वो हमसे कहती है स्टॉप, जो ऑरेंज या एम्बर लाइट होती है वो हमसे कहती है कि तैयार हो जाओ, गेट रेडी, और जो ग्रीन लाइट होती है वो हमें कहती है कि नाउ यू कैन गो। तो स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म इस ट्रैफिक लाइट के स्टॉप एंड गो से ही आया है। हम ह्यूमंस आए दिन कुछ ना कुछ डेवलपमेंट करते रहते हैं क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजी है, लेकिन डेवलपमेंट करते करते हम नेचर को बहुत हार्म कर देते हैं। तो वो एक पॉइंट आता है जब हमें स्टॉप करनी पड़ती है अपनी डेवलपमेंट। हम ह्यूमंस जो अंधाधुंध का ये डेवलपमेंट कर रहे हैं, इससे एयर पॉल्यूशन और वाटर पॉल्यूशन जैसी प्रॉब्लम्स आती हैं। अब इन प्रॉब्लम्स के जरिए नेचर हमें एक रेड सिग्नल दिखाती है कि ह्यूमंस अब तुम रुक जाओ, अब डेवलपमेंट करना थोड़े समय के लिए बंद कर दो। और जब नेचर अपने आप को पूरे तरीके से हील कर लेती है तो नेचर हमें एक ग्रीन सिग्नल देती है कि ह्यूमंस जाओ, now it's time to go in the race of development, अब ह्यूमंस तुम डेवलपमेंट कर सकते हो। इन शॉर्ट, जब नेचर हमें रेड सिग्नल दिखाए तो हमें अपनी डेवलपमेंट स्टॉप कर देनी चाहिए, और जब नेचर अपने आप को हील कर ले और वो हमें ग्रीन सिग्नल दिखाए तो ह्यूमंस को अपने डेवलपमेंट के पाथ पे दोबारा से चल देना चाहिए। Neo determinism bring a balance between either और डाइकोटॉमी। इससे एक बैलेंस बन गया था नेचुरल डिटर्मिनिज्म और पॉसिबिलिज्म के बीच में कि ह्यूमन डेवलप कर सकते हैं only by obeying the signals given by the nature.
नियो डिटर्मिनिज्म में यह बात स्पेसिफाई करी गई है कि ह्यूमंस पॉसिबिलिटी क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन पॉसिबिलिटीज एक लिमिट में क्रिएट करनी चाहिए जिससे हमारा नेचर डैमेज ना हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, हमने डेवलपमेंट के नाम पे पेड़ काटे, लेकिन हमने पेड़ इस स्केल पे काटे कि जंगलों का सफाया ही हो गया। तो ऐसी डेवलपमेंट किस काम की जिससे ह्यूमंस को बाद में फ्यूचर में कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़े। नियो डिटर्मिनिज्म के अकॉर्डिंग पेड़ों को काटो, लेकिन एक लिमिट तक काटो, और जो तुमने पेड़ काटे हैं उनकी जगह पे नए पौधे भी तो लगाओ। नियो डिटर्मिनिज्म में यह बात भी मेंशन करी गई है कि there is no free run without accident. जैसे अगर हम ह्यूमंस ट्रैफिक लाइट का पालन नहीं करते हैं तो हमारे एक्सीडेंट्स होते हैं। ठीक इसी तरह से अगर हम ह्यूमंस अगर नेचर के सिग्नल्स को फॉलो नहीं करेंगे तो हमारे साथ भी एक्सीडेंट्स होंगे। जो आज के प्रेजेंट टाइम की डेवलप कंट्रीज हैं, इनमें आज से 300-400 साल पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन आया था। इस इंडस्ट्रियलाइजेशन के चलते हुए इन्होंने फ्री रन करने की कोशिश करी, मतलब इन डेवलप कंट्री के ह्यूमंस ने सिर्फ डेवलपमेंट करी, नेचर ने इन्हें सिग्नल दिए लेकिन इन्होंने उन सिग्नल को फॉलो नहीं किया। और अगर इन्होंने नेचर के सिग्नल्स को फॉलो नहीं किया तो इसका सीधा-सीधा मतलब था कि एक्सीडेंट तो होना ही है। और ये एक्सीडेंट्स कुछ इस तरह के थे, जैसे ग्रीन हाउस इफेक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, ओजोन लेयर डिप्लीट होने लग गई थी, ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, जो ग्लेशियर्स थे वो मेल्ट करने लग गए थे, और जो लैंड की क्वालिटी थी वो बिल्कुल ही डिटीरियोरेट हो गई थी, डीग्रेड हो गई थी। इससे हमें यह पता लगता है कि फ्री रन करने का कोई भी फायदा नहीं है और एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट तभी हो सकती है जब हम नेचर के सिग्नल्स को फॉलो करें। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आए जिसमें तुमसे पूछा जाए कि explain there is no state of absolute necessity and there is no stage of absolute freedom, तो वहां पे तुम्हें ये नियो डिटर्मिनिज्म को एक्सप्लेन करना है। और अगर तुमसे पूछा जाए कि what are the disadvantages of free run, तो ये मैंने तुम्हें अभी लिखवा ही दिए हैं। प्लीज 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 कमेंट करना कि तुम्हें ये वीडियो कैसी लगी। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में।